Hello everyone, welcome to this video, welcome to CLAT point. तो गाइस ये जो पर्टिकुलर वीडियो है इसमें मैं आपको कुछ बुक्स के बारे में बताऊंगा फॉर डिफरेंट सब्जेक्ट्स जो आपके clat PG एग्जाम में आते हैं। तो अगर आप सेल्फ प्रिपरेशन करने की सोच रहे हो इस एग्जाम के लिए तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। या अगर आप एक ऐसे कैंडिडेट हो जिसको नहीं समझ में आ रहा है कि ये पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए मुझे कौन सी किताब को रेफर करना चाहिए, तब भी ये आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होने वाली है। और अगर आप एक ऐसे पर्सन हो जिसको क्लैट के बारे में कुछ भी नहीं मालूम कि उसका पैटर्न क्या है, सिलेबस क्या है, तो पहले उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो गाइस ये जो clat PG का एग्जाम है जो हमारी वेरियस नेशनल लॉ यूनिवर्सिटीज है जो एल एल एम कोर्सेज अपने ऑफर करती है, उसमें एडमिशन अगर आपको पाना है तो आपको ये क्लैट का एग्जाम, clat PG का एग्जाम आपको क्रैक करना होगा। इसका पैटर्न कुछ ऐसा है कि आपको यहाँ पे एक सौ बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे जो कि पैराग्राफ बेस्ड होंगे, और अगर आप एक क्वेश्चन का सही जवाब देते हो तो आपको एक नंबर मिलेगा, वही अगर आप गलत कर देते हो तो minus zero point two five की आपकी नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी। तो ये इसका पैटर्न है। और इसके सिलेबस के बारे में अगर मैं बात करूँ तो आप अपने लॉ स्कूल के दौरान, चाहे वो आपका थ्री ईयर हो या फिर फाइव ईयर लॉ कोर्स हो, उस जर्नी के दौरान आपने जितने भी कोर्स सब्जेक्ट्स आपने कवर किए हैं अपने लॉ स्कूल में, वो सारे इस एग्जाम का सिलेबस का पार्ट है। तो अगर आपने अपने लॉ स्कूल के दौरान अच्छे से पढ़ाई लिखाई की है तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी इस क्लैट के एग्जाम को क्रैक करने में। और इसमें वही सब्जेक्ट्स हैं जैसे कॉन्स्टिट्यूशन लॉ हो गया, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ हो गया, I P C, C R P C, evidence act, C P C, I P R, companies act, etcetera etcetera. ये जो आपने अपने लॉ स्कूल के दौरान पढ़े हैं यही इसका सिलेबस है। इसके अलावा और भी जो लीगल अभी करंट अफेयर चल रहे हैं वो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, प्लस लैंडमार्क केसेस जो हैं और जो रिसेंट केस लॉज हैं इंपॉर्टेंट वो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए, क्योंकि उनके ऊपर भी क्वेश्चंस आ जाते हैं। अब चलिए बात कर लेते हैं सोर्सेस के बारे में, बुक्स के बारे में जो कि आपको रेफर करना चाहिए फॉर डिफरेंट बुक्स। तो देखिए पहली चीज़ तो मैं आपको बता दूंगा जो हर सब्जेक्ट में एक मतलब कॉमन सा होने वाला वो ये है कि आपको हर सब्जेक्ट की बेयर एक्ट तो लेके चलनी है, उसको आपको अच्छे से पढ़ना है। बेयर एक्ट के साथ आप बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते हो। तो सबसे जो सुप्रीम सोर्स हो गया, सबसे कॉमन सोर्स जो आपका हो गया वो आपका हो गया बेयर एक्ट। अब बेयर एक्ट आप जब पहले पढ़ोगे फिर उसके बाद आपको टेक्स्ट बुक को रेफर करना है। अगर आपको कोई भी चीज़ बेयर एक्ट में नहीं समझ में आ रही है, कोई कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आ रहा, तब आपको टेक्स्ट बुक को रेफर करना है, या फिर अगर आपको कोई भी टॉपिक के बारे में इन डेप्थ जानना है तब आपको टेक्स्ट बुक को रेफर करना है। तो चलिए अब टेक्स्ट बुक्स के बारे में जान लेते हैं। तो चलिए पहले कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ से स्टार्ट करते हैं। तो गाइस इसमें वे मतलब मेजरली तीन से चार बुक्स आती हैं। एक तो एम पी जैन की है, एक वी एन शुक्ला की है और एक जे एन पांडे का है। तो अगर आपको कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ के बारे में इन डेप्थ पढ़ना है तो एम पी जैन आपके लिए बेस्ट होगा, हालांकि थोड़ी लंबी बुक है, लेकिन अगर आपको शॉर्ट में थोड़ा बहुत ही अच्छा कंटेंट चाहिए तो आप वी एन शुक्ला और जे एन पांडे को भी रेफर कर सकते हो। इसके अलावा एक और एम लक्ष्मीकांत की एक किताब आती है इंडियन पॉलिटी नाम से, वो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में बहुत ज्यादा मतलब फेमस है, आप उसको भी रेफर कर सकते हो, उसमें भी अच्छा कंटेंट आपको कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ के ऊपर मिल जाएगा। और इसके अलावा कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ का आपको बेयर एक्ट तो लेकर चलना ही है साथ में। अब चलिए सेकंड सब्जेक्ट के बारे में जान लेते हैं जो कि है जूरिस्प्रूडेंस, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। तो यहाँ पे तीन किताबों का नाम आता है। पहला Jurisprudence and legal theory by V D Mahajan, दूसरा studies in jurisprudence and legal theory by Paranjape और तीसरा जूरिस्प्रूडेंस बाय सूरी रत्नापाला। ये तीनों ही बहुत अच्छी किताबें हैं, आप तीनों को कोई भी मतलब आप इनमें से रेफर कर सकते हो। हालांकि मैं तो सूरी रत्नापाला रेफर करता हूँ क्योंकि मैं मैंने अपने लॉ स्कूल में भी इसी किताब से पढ़ाई की थी, तो मेरे लिए बहुत ईजी हो जाता है। और इसके अलावा जो परंजपे मैंने आपको बताया वो वी डी महाजन से सिंपलर है, तो आप उसको भी रेफर कर सकते हो। हालांकि वी डी महाजन एक बहुत ही बढ़िया स्टैंडर्ड बुक है। इसके बाद जो नेक्स्ट सब्जेक्ट है वो है गाइस एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। इसमें एक बहुत ही फेमस किताब है administrative law by I P Mase, बहुत ही फेमस बुक है, आप ये बुक रेफर कर सकते हो। इसके अलावा आपको कोई भी बुक को रेफर करने की जरूरत नहीं, इसमें आपको अच्छा कंटेंट मिलेगा विद इंपॉर्टेंट केस लॉज। इसके बाद गाइस लॉ ऑफ टॉर्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे बहुत ही दो फेमस किताबें आ जाती हैं, law of torts by Ratan Lal and Dheeraj Lal and law of torts by R K Bangia. दोनों ही गाइस बहुत ही बढ़िया किताबें हैं, लेकिन ये जो बांगिया वाली जो किताब है वो थोड़ा सिंपलर है as compare to Ratan Lal and Dheeraj Lal, but personally I prefer Ratan Lal and Dheeraj Lal. इसके बाद गाइस कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बात कर लेते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। तो यहाँ पे दो किताबें बहुत ज्यादा फेमस हैं, एक तो अवतार सिंह की बहुत ज्यादा फेमस है, दूसरी पोलॉक एंड मुल्ला की। इसके अलावा दोनों ही किताबें बहुत ही बढ़िया हैं, आपको सारे टॉपिक्स इन दोनों ही किताबों में मिल जाएगा विद केस लॉज। और इसके अलावा मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया ही था कि आपको हर सब्जेक्ट के साथ उसकी बेर एक्ट लेके चलनी है, तो यहाँ पे आपको बेर एक्ट से भी अच्छे से पढ़ना है कॉन्ट्रैक्ट्स के लिए। और इसके अलावा जो आपके छोटे छोटे एक्ट्स होते हैं जैसे sales of goods act, partnership act, special relief act, negotiable instruments act, इन सबको आप बेर एक्ट से पढ़ सकते हो। आपको ऑनलाइन काफ़ी सारा मटेरियल मिल जाएगा, यूट्यूब पे भी काफ़ी ज़्यादा मटेरियल मिल जाएगा, तो आप उससे आप उसको अच्छे से पढ़ सकते हो। इसके बाद गाइस I P C के बारे में बात कर लेते हैं, इंडियन पीनल कोड। तो यहाँ पे दो किताबें बहुत ही ज़्यादा फेमस है, एक तो के डी गौर की और दूसरी रतन लाल एंड धीरज लाल। आप दोनों में से कोई भी बुक को रेफर कर सकते हो, दोनों ही बहुत बढ़िया बुक हैं। और अगर आप इस वीडियो को फ्यूचर में देख देखते हो जब ये जो नए क्रिमिनल लॉज आए हैं वो इम्प्लीमेंट हो जाते हैं, तब भी कॉन्सेप्ट तो वही रहने वाले हैं, तब भी आप ये जो मैंने किताबें आपको बताया तब भी आप उसको रेफर कर सकते हो। बस सेक्शंस ऊपर नीचे हो जाएंगे, थोड़े बहुत नए प्रोविजंस आ जाएंगे, लेकिन जो एग्जिस्टिंग प्रोविजंस के जो कॉन्सेप्ट हैं वो वही हैं और उनके ऊपर जो केस लॉज है वो भी वही वाले एप्लीकेबल होंगे। इसके बाद guys criminal procedure code C R P C के लिए रतन लाल एंड धीरज लाल की किताब बहुत ज्यादा फेमस है। और इसके अलावा दुर्गा दास बासु, वेरी फेमसली आप डी डी बासु के नाम से उसको जानते होंगे। तो ये दोनों ही बहुत ही बढ़िया किताबें हैं, आप उनको रेफर कर सकते हो फॉर सी आर पी सी। इसके बाद गाइस जो एविडेंस एक्ट है, इंडियन एविडेंस एक्ट, इसमें भी दो किताबें बहुत ज्यादा फेमस है, एक तो अवतार सिंह जी की है और दूसरी के डी गौर की। हालांकि अवतार सिंह ईजियर पड़ती है as compare to K D Gaur, तो आप उसको पहली प्रीफरेंस बना सकते हो। हालांकि दोनों ही बहुत ही बढ़िया किताबें हैं, सारे कॉन्सेप्ट आपको इनमें मिल जाएंगे। इसके बाद गाइस जो labour law and industrial laws हैं उसमें आप एस एन मिश्रा की किताब को रेफर कर सकते हो। इसके अलावा आपको कोई और किताब रेफर करने की जरूरत नहीं है, ये बहुत ही बढ़िया किताब है, इसमें आपको सारे कॉन्सेप्ट्स के बारे में अच्छी खासी कंटेंट मिल जाएगी, प्लस आपको केस लॉज भी मिल जाएंगे।
इसके बाद guys transfer of property act में जो आपका प्रॉपर्टी लॉ होता है उसके ऊपर आप दो किताबें मतलब आप रेफर कर सकते हो, एक तो पूनम प्रधान और दूसरी अवतार सिंह। हालांकि पूनम प्रधान को मैं रेफर करता हूँ, तो आप भी उसको कर सकते हो। इसके बाद गाइस जो हमारे फैमिली लॉज हैं, पहला तो आपका हिंदू लॉ हो गया, दूसरा आपका मुस्लिम लॉ हो गया, तो दोनों के लिए ही पारस दीवान जी की किताब आती है, आप दो आप दोनों सब्जेक्ट्स के लिए उनकी किताब को रेफर कर सकते हो। हालांकि यहाँ पे मुल्ला मैं आपको रेकमेंड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इनडेप्थ हो जाता है और उतना आपको अपने CLAT PG एग्जाम के लिए उतना इनडेप्थ आपको रिक्वायर्ड नहीं। हालांकि अगर आपका प्लान है कि CLAT PG से एल एल एम करने के बाद आप जुडिशरी की भी तैयारी करोगे तो आप वंस फॉर ऑल आप मुल्ला की किताब को रेफर कर सकते हो, तो आपका एक तीर से दो निशाने वाला काम हो जाएगा, आपके बाद में भी वो काम आएगा। इसके बाद गाइस कंपनी लॉ जो हमारा है उसमें भी अवतार सिंह जी की एक किताब आती है, बहुत ही ज़्यादा फेमस है, बहुत ही बढ़िया ज़्यादा बढ़िया किताब है वो, तो आप उसको रेफर कर सकते हो। उसके अलावा आपको कोई और किताब को रेफर करने की जरूरत नहीं, इसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा। इसके बाद गाइस टैक्सेशन लॉ में डॉक्टर एस आर माइनेनी नाम के एक राइटर हैं, उनकी किताब आती है, बहुत ही बढ़िया किताब है, आप उसको रेफर कर सकते हो, अच्छे से आपको उसमें कंटेंट मिल जाएगा। इसके बाद गाइस जो एनवायरमेंट लॉ है ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है आपका CLAT PG के लिए, और इसमें आपको दो किताबें बहुत ही ज़्यादा मदद कर सकती हैं, एक तो है पी लीला कृष्णन और दूसरा एस सी शास्त्री। दोनों ही गाइस बहुत ही बढ़िया किताबें हैं, आप दोनों में से कोई भी रेफर कर सकते हो, आपको सब में बढ़िया कंटेंट मिलेगा। इसके बाद गाइस जो I P R है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स, उसमें पी नारायण नाम की एक किताब आती है, आप उसको रेफर कर सकते हो, बहुत ही बढ़िया किताब है। उसके अलावा आपको कोई और किताब रेफर करने की जरूरत नहीं है, इसमें ही आपको बढ़िया कंटेंट मिल जाएगा। इसके बाद गाइस जो सी पी सी है, हमारा जो सिविल लॉ है, सी पी सी और लिमिटेशन एक्ट, उसके लिए आप सी के तकवानी की किताब को रेफर कर सकते हो या फिर मुल्ला की किताब को रेफर कर सकते हो, दोनों ही बहुत बढ़िया किताबें हैं, आप कोई भी मतलब ले सकते हो। तो गाइस ये सारे मेन मेन सब्जेक्ट्स हैं जिनकी किताबों के बारे में मैंने आपको बता दिया है। इसके अलावा जो अदर जो लॉज हैं, एक्ट्स हैं, जो माइनर माइनर छोटे छोटे एक्ट्स हैं, उनके लिए आप यूट्यूब को रेफर कर सकते हो, ऑनलाइन मटेरियल्स को रेफर कर सकते हो, वो आपके लिए मोर देन सफिशिएंट हो जाएगा। बाकी इसके अलावा जो लीगल करंट अफेयर्स होते हैं या जो केस लॉज होते हैं रिसेंट के या फिर लैंडमार्क, उसके लिए आप ऑनलाइन सोर्सेज जैसे live law, bar and bench, इन सब की मदद ले सकते हो। एस सी सी आप रेफर कर सकते हो, मनुपत्र आप रेफर कर सकते हो। ये सारे बहुत ही अच्छे सोर्सेस हैं। इनफैक्ट जो लाइव लॉ है उस पर तो आपको ईयरली कंपेंडियम भी मिल जाती है, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो ये आपके लिए सोर्सेस होने वाले हैं फॉर CLAT PG अगर आप सेल्फ प्रिपरेशन करना चाह रहे हो। लेकिन अगर आपको वन स्टॉप सोल्यूशन चाहिए तो आप हमारे कोर्सेज में अपने आप को एनरोल कर सकते हो। और इसीलिए गाइस हम लोगों ने अपने कोर्सेज की प्राइसेस बहुत ज़्यादा रीजनेबल रखा है। आपको इसमें बहुत सारे फीचर्स देखने को मिलेंगे, जैसे लाइव ऑनलाइन क्लासेस हो गई, रिकॉर्डेड क्लासेस हो गई, जिसको आप कभी भी अपनी सुविधा के अनुसार देख सकते हो। प्लस आपको मेंटरशिप दिया जाएगा जो कि आपके प्रिपरेशन में बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करता है। इसके अलावा आपको प्रैक्टिस मटेरियल्स, स्टडी मटेरियल्स जो भी आपको रिक्वायर्ड होते हैं इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए, वो भी आपको भर भर के प्रोवाइड कराए जाएंगे। सिर्फ इतने ही फीचर्स नहीं है, रेट्स हम लोगों ने काफ़ी ज़्यादा रीजनेबल रखा है इन कोर्सेज का। इसके अलावा और भी आपको काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे जिसको आप डेफिनेटली हमारे CLAT point ऐप में जाके चेकआउट कर सकते हो। So you can consider us and I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वो वीडियो पे लाइक कर दीजिएगा, और कोई अगर आपको मतलब कुछ कहना हो तो आप कमेंट सेक्शन में कह सकते हो, और ऐसी और भी वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए CLAT point को। Thank you.